A very good evening class. Welcome to Adda247 Law Entrance YouTube channel. Hope so आप लोग को ये चैनल में से जो इंफॉर्मेशन आ रही होंगी, जो आप लोग गेन कर रहे हैं, बहुत मजा आ रहा होगा आप लोग को। और आज जो हम लोग सेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं, देखिए क्या टॉपिक है, how to solve the CLAT legal aptitude questions. ठीक है, जैसे आप सब जानते हैं, जो हम लोग का 2020 से 2020 से जो पहले का पेपर था हम लोग का, तो पहले में पेपर में क्या आता था आप लोग के, सिंपली 2020 से अगर बिफोर बात करें तो 2020 से पहले हम लोग का सिंपली प्रिंसिपल और फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन आता था। आप सबको मालूम है प्रिंसिपल का मतलब जो हम लोगों ने लीगल नॉलेज को सीखा है, उस लीगल नॉलेज को एक फैक्ट में हम लोग को यूज करना होता है, हम लोग का क्वेश्चन सॉल्व हो गया। बट अब क्या है, 2020 क्या बोल सकते हैं, 2020 से आप चाहे तो इसको 19 भी लिख सकते हैं, ये 19 से 19 से पहले का है आप लोग का। ठीक है, 2020 से क्या हुआ है, आप लोग का लीगल एप्टी जो CLAT का टेस्ट होता है जिसमें हमें नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज मिलती है, तो 2020 से इन्होंने क्या किया, पैटर्न चेंज कर दिया। बच्चे घबरा गए, अरे पैटर्न चेंज हो गया, क्या अब हमें लॉ का कुछ दूसरा सब्जेक्ट पढ़ना है अपने एंट्रेंस के लिए? तो सबसे पहला आप लोग आंसर जान लीजिए, नो। आप लोगों को इस पैटर्न के चेंज होने से कुछ भी आप लोग को एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है। इवन जो बच्चा इस लॉ एंट्रेंस की तैयारी करेगा, सेम उसके लिए भी वो सारा लॉ एंट्रेंस दे सकता है, because syllabus आपका चेंज नहीं हुआ है, बस आपका क्वेश्चन पैटर्न चेंज हो गया है। ठीक है, अब एक एक स्लाइड में आप लोग देखेंगे कि हमें क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है CLAT के लीगल क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। ठीक है, तो सबसे पहले बता दूं कि CLAT में क्या आप लोग का ड्रास्टिक चेंज हुआ है, ये देखिए। अब जितना भी, जैसे आप जानते हैं CLAT में आपका कितना सब्जेक्ट आता है, CLAT में आप लोग के बेसिकली 5 सब्जेक्ट आते हैं, English, reasoning, maths, current affair और आपका लॉ सब्जेक्ट। सारा सब्जेक्ट आप लोग का अब कैसे बेस्ड हो गया है, अनसीन पैसेज बेस्ड क्वेश्चन हो गया है। तो इसमें हमें मेहनत किस चीज पे करना है, पढ़ने की हैबिट डालनी है। ठीक है, स्कूल तक तो भाई मौज मस्ती से हम लोगों ने पढ़ाई किया, हम लोग का स्कूलिंग हो गया, बोर्ड एग्जाम में अच्छे मार्क्स आ गए, लेकिन अब जो आप लोग का स्कूल के बाद का लाइफ है, ये आप लोग का स्कूल लेवल के पढ़ाई जैसा नहीं है। अब आप लोग को थोड़ा प्रैक्टिकल अप्रोच को रखना है। ठीक है, तो CLAT में सिर्फ CLAT की बात कर रही हूं मैं, अदर लॉ एंट्रेंस की बात नहीं कर रही, क्योंकि अदर लॉ एंट्रेंस में अभी कोई आप लोग का चेंज नहीं हुआ है, जैसे आता था पेपर वैसे ही आएगा, ठीक है। सबका सिलेबस सेम होता है लॉ एंट्रेंस का, इसका ऑलरेडी वीडियो बन चुका है, चाहे तो आप लोग देख सकते हैं। अब ये जो पांचों सब्जेक्ट है CLAT का, इसमें अनसीन पैसेज बेस्ड क्वेश्चन आ रहा है। तो अनसीन पैसेज का मतलब हम लोग का रीडिंग हैबिट बहुत ही सही होना चाहिए, टाइम मैनेजमेंट हम लोग को आना चाहिए। तो ऐसे ही छोटी-छोटी बातों को हम लोग देखेंगे कि कैसे भाई, सिर्फ अभी लीगल पे फोकस करिए कि लीगल के क्वेश्चंस को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहला आप लोग का जो लीगल का पोर्शन है, that is legal comprehension type question आता है। अब 2020 से 20 में पेपर आ चुका है, 21 में भी ऐसे ही पेपर आ चुका है, तो अब उम्मीद है कि यही पेपर पैटर्न आप लोग का CLAT में चलेगा। तो अनसीन पैसेज बेस्ड क्वेश्चन है और एक पैसेज आपका कितना वर्ड्स का है, 450 या 450 से अबव होगा, कभी भी बड़ा पैसेज नहीं होगा, हाफ पेज का पैसेज है और पैसेज बहुत ही इजी है। अभी मैं आपको बताऊंगी कि पैसेज का किससे लिंक है, ठीक है। अभी सिर्फ एक एक बात को बहुत ही ध्यान से सुनिए, that what you have to study to crack the legal aptitude of your CLAT entrance exam. Okay, now 450 word है, सबको समझ में आ गया। और एक बात ध्यान रख लीजिए कि आप लोग का लॉ में 8 पैसेज आएगा क्वेश्चन करने के लिए, 8 पैसेज हाफ हाफ पेज के, बहुत सिंपल है। माइंड में चल रहा होगा ना कि मैम पैसेज किससे रिलेट होगा, क्या ये अननोन पैसेज होगा? बिल्कुल नहीं, अननोन पैसेज नहीं होगा। कैसे नहीं होगा हम आगे के स्लाइड में पढ़ेंगे। तो अब देखिए 8 पैसेज क्वेश्चन आएंगे और ये सारे पैसेज आपके क्या हैं, comprehension that is related to the law, सब लॉ से रिलेट होगा। भाई लॉ एंट्रेंस का एग्जाम करने जा रहे हैं, आ, you will run the test series of DU-LLB, yes yes. अभी हम लोग का जो ये सेशन है इसमें आपका जितना भी लॉ एंट्रेंस है, जो भी आपका नाम है, आपका नाम शो नहीं कर रहा है, उसमें सारे टेस्ट सीरीज आप लोग के यहाँ पे चलेंगे, ठीक है। तो अभी आप बेसिकली क्या कर रहे हैं, जो ये आपका पैटर्न है, जो अनसीन पैसेज क्वेश्चन आने हैं लॉ में, ये आपका बिल्कुल लॉ से रिलेट होगा। तो बिल्कुल भी दिमाग से निकाल लीजिए कि अनसीन पैसेज बेस्ड हम क्वेश्चन नहीं कर सकते। You can definitely do it. Okay, now ma'am law में टॉपिक्स कौन-कौन से हैं जो हमें पढ़ना है, जो अनसीन पैसेज में आता है, अब हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो इतना आपको मालूम चल गया, जो भी यहाँ ट्वेल्थ के बच्चे हैं सबका दिसंबर में बोर्ड एग्जाम होने जा रहा है। बोर्ड एग्जाम खत्म होते ही जनवरी से आप लोग का CLAT का फॉर्म आ जाएगा। तो जो भी बच्चे CLAT भरना चाहते हैं, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाहते हैं, आप लोग 1 जनवरी से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। नाउ See, so 8 passage and passage किससे रिलेट होगा? लॉ से रिलेट होगा, ठीक है। एक बार ध्यान से रख लीजिए, 8 पैसेज आएंगे, लॉ से रिलेट होगा और लॉ आपका एक पैराग्राफ 450 वर्ड या उससे ऊपर होगा, ठीक है। Now next one, Now what are the important topic that will cover in the passage of your legal aptitude? क्या टॉपिक्स हैं? तो कोई नया टॉपिक नहीं है, ठीक है, इस बात को दिमाग से हटा लीजिए। अब देखिए, जो हम लोग का पहले लीगल सब्जेक्ट था, जो हम लोग का पहले लीगल सब्जेक्ट था, that is law of tort, law of contract, constitution, that is criminal law and the legal fundamental terms and the other legal subject, वही सारे सब्जेक्ट हैं। कुछ आप लोग का लीगल सब्जेक्ट में चेंज नहीं है। जो आप लोग के 2020 से पहले लॉ का सब्जेक्ट आता था, सेम यही सब्जेक्ट है। और ये मैंने सब्जेक्ट आपको कहाँ बताए हैं, कहाँ मेंशन होता है स्कूल के, अ, बुक में, that is in NCERT class 11th और 12th का जो लीगल स्टडीज का बुक होता है, उसमें आपको सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। तो अभी से अपने बेस को स्ट्रॉन्ग बनाइए ताकि आप लोग CLAT का एग्जाम इजीली क्रैक कर सके। और CLAT का तैयारी कर लिया मतलब सारे लॉ एंट्रेंस का तैयारी कर लिया। और ये जो आप डीयू की बात कर रहे हैं, DU is very easy as comparison to the CLAT exam. Okay, now see, ये तो आप लोग को मालूम चल गया कि हमें पांचों सब्जेक्ट एज इट इज वही वाले पढ़ने हैं, ठीक है। Next one, important court decision. ये तो पहले भी मैम हम पढ़ते थे, बिल्कुल सही कहा आपने, ये आप पहले भी पढ़ते थे और अभी भी आप लोग को यही चीज पढ़ना है। जो भी आप लोग का एक साल में रीसेंट जजमेंट आता है सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का, जो कि एक तरह से लैंडमार्क बन जाता है, तो वो केस आप लोगों के CLAT में भी आएगा। सेम मान लीजिए कोई भी जज ने एक जजमेंट दे दिया, उस जजमेंट को पैराग्राफ में ले लिया और 5 क्वेश्चन पूछ दिए, हो गया क्वेश्चन, ठीक है। और CLAT में 2 घंटे का ही आप लोग का समय है, 2 घंटे में आप लोग को क्वेश्चन जो है लीगल का अगर बात करूं तो 32 टू 40 क्वेश्चंस आप लोग के लीगल पोर्शंस के आते हैं, ठीक है। तो डिसीजन हो गया आप लोग का कोर्ट डिसीजन। नेक्स्ट आप लोग का क्या है, important legal fact. Legal fact जो कभी चेंज नहीं होता। एक बार जो नहीं सलमान खान का डायलॉग, एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दिया फिर मैं अपने आप की भी नहीं सुनता, सेम चीज आपका लीगल फैक्ट भी है। एक बार जो हैपन हो गया वो आपका फैक्ट बन जाता है, उसको हम चेंज नहीं कर सकते हैं। डन। और लास्ट क्या है आपका, करंट लीगल नॉलेज। इसके लिए आप लोगों को कोई नया बुक उठाने की जरूरत नहीं है। आप लोग क्या करना है, अब इस पैटर्न से ना एक चीज बहुत अच्छी कर दी गई है कि आप लोग को न्यूज़पेपर पढ़ने का हैबिट डालना होगा।
अगर न्यूज़पेपर पढ़ना आप लोगों ने शुरू कर दिया तो ये जो पैटर्न है ना, कुछ भी नहीं है आप लोग के सामने। क्योंकि देखिए स्कूल लेवल पे क्या होता है, हम पेपर को तो टच भी नहीं करते, पेपर छुएंगे भी तो कई लोग बस स्पोर्ट्स पढ़ के छोड़ देंगे, लड़कियां मेनली मॉडल्स का फोटो क्या कर रही हैं, कहाँ गई, ये सब देख के छोड़ देंगी, बस पेपर पढ़ना हो गया हम लोग का, राइट। ये रियलिटी है। बट अब आप लोग स्कूल से हट गए हैं, अब आप बच्चे नहीं कहलाएंगे। हाँ, माँ बाप के सामने आप लोग बच्चे ही हैं, बट अब क्या हो गया है, अब आप लोग को बेसिकली क्या करना है, अब आप लोग को थोड़ा प्रैक्टिकल चीजें देखनी है, प्रैक्टिकल अप्रोच करना है। तो न्यूज़पेपर एक ऐसा जरिया होता है। देखिए इतना आप लोग का टेक्निकल टेक्नोलॉजी आ गया है, इतना डेवलप हो गया, बट स्टिल देखो अभी भी हर घर में पेपर आता है जिसको पढ़ने का शौक है, क्योंकि पेपर के साथ चाय तो अलग ही मजा है, ठीक है। सो इसीलिए आप लोग का न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत डालिए। इससे क्या होगा, इससे और भी एग्जाम के कंपटीशन की तैयारी आप लोग की हो जाएगी। अब बच्चे पूछते हैं मैम कौन सा पेपर पढ़ें, तो ये देखिए, ये मैं कहती हूँ ये आप पे डिपेंड है। जिस लैंग्वेज में आपको जो पेपर समझ में आ रहा है आप उस चीज को पढ़िए, ठीक है, क्योंकि हर पेपर में न्यूज एक होता है, बस क्वालिटी का डिफरेंस होता है। कोई पेपर अच्छे अच्छे न्यूज, पॉजिटिव न्यूज ज्यादा डालता है, कोई पेपर नेगेटिव न्यूज ज्यादा डालता है। और कोशिश करिए कि इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ने का, ठीक है। सो लीगल नॉलेज, अगर आप पेपर पढ़ेंगे तो आपका लीगल नॉलेज कंप्लीट हो जाएगा। तो देख लीजिए कि आपको CLAT के एंट्रेंस एग्जाम में legal aptitude के लिए आप लोग को कौन से सब्जेक्ट कवर करने हैं। सारा चीज आप लोग का सेम है, कुछ चेंज नहीं हुआ है। अरे पहले चार नंबर का, चार लाइन का आप लोग का क्वेश्चन आता था, अब उसी चार लाइन को क्या किया है, दस से पंद्रह लाइन में आप लोग का क्वेश्चन रख दिया है। तो क्या चेंज हुआ है? कुछ नहीं। बस आप लोग का जो CLAT का अथॉरिटी है चाहता है कि आप लोग एक बहुत ही सटीक अप्रोच रखें उस क्वेश्चन में। अगर आप लोग का लीगल नॉलेज है, अगर आप लोग का लीगल थ्योरी पूरा परफेक्ट है, तो चाहे एक पैराग्राफ का, चाहे एक पेज या दो पेज का क्वेश्चन क्यों ना आ जाए, लॉ तो कभी चेंज नहीं होगा ना। जो आप लोग का मर्डर का पनिशमेंट है दैट इज 302, वो तो कभी चेंज नहीं होगा ना, भले ही आपका एक पेज का पनिशमेंट ऑफ मर्डर के बारे में पूरा ऐसे आ जाए। तो यही चीज आप लोग को हमेशा माइंड में रखना है। सो, ये आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है ना। 2020 आने वाला है, क्या स्ट्रैटेजी रखें कि हम लोग पेपर को इजीली क्रैक कर सकें। ये जो पॉइंट्स मैंने आपको दिए हैं ना, इट्स पॉइंट्स को जो बच्चा फॉलो करेगा it's a hundred percent surety उसका एग्जाम क्लियर होना ही होना है। हंड्रेड परसेंट मैं यहाँ पे कह रही हूँ, उस बच्चे को चैलेंज दे रही हूँ। बट कंडीशन क्या है, you have to follow these points. And what are the points? See, first of all, अभी से ही सपोज आप आज से ही वीडियो देख रहे हैं, एक घंटा डेली लीगल एप्टी को समय दीजिए। जो मैंने पिछले स्लाइड में आपको सब्जेक्ट बताए थे उस सब्जेक्ट पे आप लोग फोकस करिए। That is a way to learn. अगर ये सब पॉइंट फॉलो किया तो ट्वेल्थ के बाद एक होता है ना, एक कहावत होती है, जैसे एक मेहनत होती है स्कूल के बाद, जैसे स्कूल टाइम से ही इलेवन ट्वेल्थ क्लास से ही अगर आपने मेहनत शुरू करना शुरू कर दिया है तो आप बहुत ही अच्छा कॉलेज पाएंगे। लेकिन अगर आप फर्स्ट ईयर या ट्वेल्थ क्लास से ही मौज मस्ती कर रहे हैं तो आपको कॉलेज भी अच्छा नहीं मिलेगा। कॉलेज के बाद अगर अकल ठिकाने आई तो आप लोग मेहनत करना शुरू करेंगे। तो क्यों ना हम अभी मेहनत करके अपना फ्यूचर को संवार लें। सो, अभी से जो जो भी बच्चा देख रहा है इलेवन ट्वेल्थ का या जिसने ड्रॉप किया है ईयर, एक घंटा डेली दीजिए अपने legal aptitude को लीगल थ्योरी पढ़ने के लिए। Next, theory first and then practice the question. Theory को समझिए, जब समझेंगे तभी तो आप उसे प्रैक्टिकल क्वेश्चन में अप्लाई कर पाएंगे। तो थ्योरी को आप लोग कॉमन सेंस के जरिए पढ़ना शुरू करिए। लैंग्वेज स्किल, CLAT एक ऐसा पेपर है, हिंदी मीडियम का नहीं होता है, इंग्लिश मीडियम का पेपर होता है। तो अपने लैंग्वेज स्किल को इम्प्रूव करिए। तो जो न्यूज़पेपर मैंने बोला है वो सब चीज़ का एक सॉल्यूशन है। तो लैंग्वेज स्किल अपना इम्प्रूव करने के लिए you have to read the newspaper on the daily basis. Next देखिए, सेम लीगल थ्योरी पे फोकस, कौन कौन से सब्जेक्ट हैं, tort, constitutional law, criminal law, जो भी आपके पांच सब्जेक्ट है ये आपके ये हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या है, legal terminology and the foreign phrase. ये चीज क्या है मैम? एक तो लॉ पढ़ ही रहे थे, अब क्या फॉरेन लैंग्वेज भी पढ़े? नहीं, ये फॉरेन लैंग्वेज नहीं है, लीगल टर्म्स है। जब हम लोग स्कूल लेवल में होते हैं तो स्कूल लेवल में हम बहुत ही छोटे मोटे वर्ड्स को यूज करते हैं और हम लोग का स्कूलिंग पूरा फिनिश हो जाता है। बट अब आप लोग एक लॉ फील्ड में जा रहे हैं, तो लॉ फील्ड में जाने के लिए आप लोग को बेसिकली क्या करना है, अपना लीगल वोकैब को बहुत ही स्ट्रॉन्ग करना है। तो लीगल वोकैब न्यूज़पेपर पढ़ने से भी स्ट्रॉन्ग होगा, और अगर आप अलग से भी इसका तैयारी करते हैं तो आप इसके थ्रू भी आप लोग लीगल टर्मिनोलॉजी को अपना बेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो न्यूज़पेपर पढ़िए, लीगल मैगजीन्स पढ़िए, करंट अफेयर जो लीगल से रिलेटेड है उसको पढ़िए, जिससे कि आप लोग का ये चीज कंप्लीट हो जाए। Okay, now next, previous year paper.
ये मान के चलिए चाहे कोई सा भी कंपटीशन एग्जाम हो, 5 से 10 क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर पेपर के आने ही आने हैं, चाहे वो मैथ्स में आ जाए, रीजनिंग में आ जाए, आप लोग का इंग्लिश में आ जाए। तो इस चीज पे भी आपको फोकस करना है that the previous year paper. Done. Next आपका, इसको मैं बहुत ही अच्छे से हाईलाइट करूंगी, revision must be for all the legal theory subject. Without revision you can not mug up all the thing. भाई कोई भी गाना जब गुनगुनाते हैं हम लोग, जब बार-बार गुनगुनाएंगे तभी तो गाना याद होता है। तो इसी तरह पढ़ाई भी एक गाना है, गाना को जब तक रिवीजन नहीं करोगे गाना आपको याद नहीं होगा। तो इसी तरह पढ़ाई है, पढ़ाई को रिवीजन करिए जिससे कि आप लोग को जो चीज पढ़ा है वो हमेशा के लिए याद हो जाए। ठीक है। Now how to answer the CLAT legal aptitude, कैसे सॉल्व किया जाए, कैसे आंसर को किया जाए अगर अनसीन पैसेज बेस्ड क्वेश्चन आता है। तो देखिए सबसे पहला वे क्या है, रीड द पैसेज। सबसे पहले भाई पैसेज को ही पढ़ना है, as well as the legal aptitude question thoroughly to identify the principle. जो पांच लीगल के सब्जेक्ट हैं, अगर आप लोगों ने पांचों लीगल सब्जेक्ट पे कमांड है, हर एक टॉपिक हर एक कंटेंट आपको याद है, तो आप इजीली पैराग्राफ को देख के समझ सकते हैं कि ये कौन से टॉपिक से लिया गया है। बट इसके लिए आप लोग को लीगल सब्जेक्ट पे कमांड होना पड़ेगा। कैसे कमांड करें भाई, लॉ पढ़ना भी बहुत इजी है। जब यहाँ आप लोग का सेशन स्टार्ट होगा तब आप बहुत ही मजे से लॉ पढ़ेंगे और एग्जाम भी डेफिनेटली आप लोग क्रैक करेंगे। ठीक है। Now focus on the first time. Paragraph भाई 450 वर्ड का 8 पैराग्राफ है, अगर आप स्किप करते करते जाएंगे तो ऐसे नहीं काम चलेगा। आप लोग को एक पैराग्राफ पूरा फोकस्ड वे में पढ़ना है कि पैराग्राफ में कौन सा लॉ है जो कि पूछा गया है। और एक बार आप लोगों ने अगर लॉ को पकड़ लिया, it means आप लोगों का काम फिनिश हो गया, आप लोगों ने जंग जीत ली, मतलब आप लोग अब इजीली उस पैराग्राफ का क्वेश्चन कर सकते हैं। सो, पहली बार में ही आप लोग का क्या होना चाहिए, फोकस होना चाहिए पढ़ाई पे। Next, try to relate the facts. अब क्या करना है, जो आपने लॉ सर्च किया है उसको फैक्ट से अप्लाई करिए। ओके, Next, pay attention to the all small details. Please जो उसमें लॉ टर्म्स है, फ्रेजेस है, उसको स्किप मत करिए, उसको भी अच्छे से आप लोग एनालिसिस करिए, ठीक है। कोई भी स्मॉल टॉपिक को स्किप नहीं करना है। Then do not waste more time on a single question if you are not able to identify the correct answer. Skip करिए, पहले उन क्वेश्चंस को करिए जिस पे आपको 100% श्योरिटी है कि ये जो मैं कर रहा हूं that is right one. Okay, now मैं बार बार लीगल लीगल बोल रही हूं, तो लीगल का मतलब क्या है? लीगल में क्या क्या चीज पढ़े? लीगल थ्योरी पढ़े कि लीगल पेपर पढ़े कि लीगल मैगजीन पढ़े? तो देखिए क्या लीगल में आप लोगों को पढ़ना है। You have to focus on the legal reasoning, legal reasoning and legal aptitude. इसमें आप लोग का बेसिक चीज क्या देखा जाता है, ये जो आप लोग के प्रिंसिपल फैक्ट के क्वेश्चन है, प्रिंसिपल फैक्ट का मतलब है लॉ को सर्च करना है और लॉ को आप लोग को फैक्ट में अप्लाई करना है, दैट्स इट। सेकेंड, इसमें लॉ का स्टडी करना है, रिसर्च एप्टीट्यूड देखा जाता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी देखी जाती है legal aptitude में, और जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, सेक्शंस हैं आप लोग के थ्योरी में, उसको पढ़ा जाता है। लीगल फैक्ट्स की बात करें, फैक्ट्स मतलब जो चेंज नहीं हो सकता, जजमेंट और अमेंडमेंट जो आप लोग के रिसेंट 1 ईयर के होते हैं, और लास्ट में क्या है, newspaper, newspaper and newspaper. Got it? Now, this is the summary. Just एक रिपीटेशन के लिए, एक कंक्लूजन के लिए कि लीगल स्टडी थ्योरी के लिए 11th और 12th क्लास का बुक पढ़ना शुरू करिए, न्यूज़पेपर को पढ़ने की आदत डालिए और हो सके तो आज से ही डेली क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करिए। In that way, you can easily crack your law entrance exam of any, of any exam. So hope so आप लोगों को सेशन अच्छा लगा होगा, आपने कुछ सीखा होगा। तो इसी तरह ऐसे ही लॉ की नॉलेज के लिए आप लोग इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और शेयर करिए जितना हो सके, ताकि आप लोग के फ्रेंड्स जो रिलेटिव हैं, जो लॉ करना चाहते हैं, उन लोग को बेसिक नॉलेज मिले। और कोई भी कुछ क्वेश्चन आप लोग को पूछना है, you can directly fill this form and you can just mail in my mail ID. Okay.